विद्यार्थियों, श्री श्रेयस विद्यालय, हिंदी माध्यम कक्षा पांचवी विषय पर्यावरण पाठ बारह नक्शा बनाए। वर्ग खंड की वस्तुओं की सूची बनाएँ और उनकी संख्या लिखिए। प्रत्येक वस्तु के लिए निश्चित संकेत निर्धारित कीजिए। चलिए अब हम देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे कुछ अवलोकन किया गया। तो इस तरीके से जैसे मेज मेज एक होती है विद्यालय में तो इस तरीके की, कुर्सी एक होती है इस तरीके की, और जो पाटिया होता है वो इस तरीके का होता है। बेंच इस तरीके का चित्र आपको बनाना है, कचरे का डिब्बा, उसके बाद में अलमारी, उसके बाद में कैलेंडर, उसके बाद में डस्टर, ठीक है। चलिए अब आगे देखिए, संकेत के खाने में कक्षा की स्थिति दर्शाए। वर्ग खंड की वस्तु का स्थान नीचे वर्ग में दर्शाना है। टेबल दो हो तो टेबल का चिन्ह निश्चित जगह पर रखिए। बेंच जहाँ हो वहाँ चिन्ह द्वारा बताइए। अन्य वस्तुओं को भी चिन्हित देखकर जगह पर दर्शाइए, ठीक है। तो इस तरीके का नक्शा आपको बनाना है। देखिए यहाँ पे आपको बताया गया है। तो कक्षा में देखिए यहाँ पे हम लोगों को टेबल बताई, कुर्सी, डस्टर, ब्लैक बोर्ड बताया, कैलेंडर बताया, बटन बताए, पंखे जितने होते हैं वो हमने बेंचेस बताई, है ना। इस तरीके से आपको भी दर्शाना है। यहाँ पे कचरे का डिब्बा बताया हुआ है। तो इस तरीके से आपको चित्र बनाना है। चलिए अब आगे, रंग भरिए। जो वस्तु हमारे सामने हो उसे ऊपर और जो वस्तु हमारे पीछे हो उसे नक्शे के नीचे, जो वस्तु अगल बगल हो उसे दाईं और बाईं ओर हमें हमारे विद्यालय में इस तरीके से चित्र में दर्शाना है। देखिए यहाँ पे चित्र बताया गया है। तो यहाँ पे कचरे का डिब्बा हो गया है ना, इस तरीके से हमारा विद्यालय कहाँ पे है। अब बगीचा, बगीचे के लिए ये, वृक्ष के लिए ये, ध्वजारोपण जो हमने यहाँ पे किया है वर्ग खंड के लिए, है ना। तो यहाँ पे खेलने के लिए जो मैदान आपको बताया गया है, तो ये पूरा का पूरा मैदान यहाँ पे आपको बताया गया है। तो इस तरीके से आपको दर्शाना है। पानी के लिए नल, तो यहाँ पे आपको नल भी दिखाई गई है। ऑफिस, तो जो ऑफिस आपको यहाँ पे बताई गई है, तो इस तरीके से आपको दर्शाना है और यही चित्र आपको ऊपर यहाँ पर बनाना भी है। पता चला? चलिए अब आगे देखिए, आगे हमें बताया गया अवलोकन और चर्चा। राणपुर गांव का नक्शा। अब देखिए हमें यहाँ पे गांव का नक्शा बताया गया है, जिसके अंदर नदी, नदी जो ये बह रही है, है ना। डाक पेटी, तो डाक पेटी यहाँ पर दर्शाई गई है। चबूतरा, तो आपको चबूतरा बताया गया है। तो इस तरीके से आपको दर्शाना है, जैसे कि कुआं हो गया, तालाब हो गया, यहाँ पे आपको कुआँ, यहाँ पे घर हो गया, यहाँ पे विद्यालय हो गया, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। तो अब आपको लिखना है कि रणपुर गांव का यह नक्शा है, यहाँ पर नदियाँ बहती है, यहाँ पर बगीचा है, यहाँ पर चबूतरा है, यहाँ पर विद्यालय है। तो ये सारी चीज़ें इस तरीके से आपको लिखकर बताना है। तो यहाँ पे हमें जिले का अवलोकन, तो इस तरीके से हमें इसके पांच वाक्य लिखने हैं, है ना। यहाँ पर नदी है, फिर लिखना है यहाँ पर ग्राम पंचायत है। उसके बाद आपको लिखना है यहाँ पे दूध डेयरी है, रणपुर गांव में अस्पताल है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है यहाँ पे विद्यालय पूर्व में है, ठीक है। इस तरीके से आपको ये वाक्य लिखकर पूरा करना है और ये चित्र यहाँ पर आप लोगों को दर्शाना है, ठीक है। अब आपका नक्शा बनाए ये पाठ यहाँ पे समाप्त होता है। तो आपको आपकी नोटबुक में और किताब में दोनों में लिखना है। धन्यवाद।